पराथा वो भी डाइट में सुनके ही स्ट्रेंज लगता है ना बट आज मैं आपको एक गुड न्यूस बता रहे हूं कि आप इस पराथे को अपने वेट लॉस जौनी में डेफिनेटली इंक्लूट कर सकते हैं जैसे मैंने आपको लास वीडियो में भी बताया था कि कोई भी चीज को कंजूम करने का प्रॉपर टाइम और प्रपोर्शन होता है वीडियो को लास तक देखना विकॉज हमने इसमें बहुत ही शाही इंग्रीडियंट्स यूज किये हैं और मैं आपको बताऊंगे इसको कब और कितनी कॉंटिटी में कंजूम करना है और अगर आपने अभी तक से इस चैनल को सब्स्राइब नहीं किया हो तो दू सब्स्राइब फोर मोस अच वीडियो जैसे हम नॉर्मली आटे को गूंदते हैं अभी आटा हमने गूंद लिया इसको 5-10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे तब तक हम इसकी स्टफिंग रेडी कर देंगे अब हमारी स्टफिंग रेडी हो चुकी है पांच से दस मिनट हो जाने के बाद हम हमारे आटे को अची तरस से बेल देंगे जैसे हम नॉर्मली रोटी को बेलते हैं सेंटर में थोड़ा सा गी स्प्रैट कर देंगे अच्छी तरह से इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है जो हमाई स्टफिंग थी उसको हम अच्छी तरह से स्टफ कर देंगे अब तक तो आपको पता चली चुका होगा कि हमने इसको शाही पराठे का नाम क्यों दिया विकॉज इसमें सारी शाही चीज़े यूस की हैं जैसे की गी, पनीर, चीज पराठे को अच्छी तरह से बेल देंगे हम और इसको तव्य पर दोनों साइट से अच्छी तरह से हम कुक कर देंगे इस पराठे को आप हफते में एक या दो बर इंक्लूट कर सकते हो अपने breakfast में मैंने देखा है बहुत से लोग breakfast के टाइम में रस्क, डिस्कीर्स और खाते हैं तो उससे better है कि आप एक पराठा खालो because यह बहुत ही yummy and nutritious होता है but as I told you before also कि moderation is the key कोई भी चीज को आपको moderation में ही consume करना है एक limited quantity में एक proper time पे and now you can see our yummy शाही पराठा is ready